नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र चौधरी और इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं prompt priming के बारे में। तो prompt priming किसको कहते हैं, जिसमें हम क्या कुछ इंफॉर्मेशन या context artificial based intelligence tool को देते हैं। जैसे एक ChatGPT हो गया, तो ChatGPT से कुछ क्वेश्चन पूछने के पहले हम उनको एक कॉन्टेक्स्ट सेट कर देते हैं, एक सिनारियो बता देते हैं और यूज केस बता देते हैं, उस उसके बाद हम क्वेश्चन पूछते हैं। उससे क्या होता था, हमारा जो आउटपुट आता है ना रेस्पॉन्स ChatGPT से, वो बहुत अच्छा हो जाता है और it will be faster. Okay, एक बेहतरीन इंफॉर्मेशन देता है जो बहुत यूजफुल रहता है। तो चलिए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल उसका। ओके, तो बिना प्राइमिंग किए, बिना कुछ कंटेक्स्ट सेट किए एक क्वेश्चन पूछते हैं ChatGPT से। ओके, तो पहला क्वेश्चन रहेगा कि हम अगले वेकेशन पे कहाँ जाएं। तो इसमें देखिए हम कुछ नहीं बोले ChatGPT किस जगह पे जाना चाहते, किस टाइप का लोकेशन पे, कहाँ से कहाँ जाना है, वो सारे चीज़ कुछ भी नहीं दिया है। तो ChatGPT हमें बहुत सारा ऑप्शन दे दिया, जैसे हम वाइल्ड लाइफ सफारी पे जा सकते हैं, city gateways, cultural exploration, beach, तो इस टाइप के चीज़ें पे हम जा सकते हैं वेकेशन के लिए। इसमें क्या किया, बस हमने जेनरिक क्वेश्चन पूछ लिया। लेकिन अगर हम prompt priming करते हैं, जिसमें हम एक कंटेक्स्ट सेट कर देते हैं कि हम इस टाइप के लोकेशन पे जाना पसंद करते हैं, मेरा बजट इतना है, ठीक है, तो उस टाइम में क्या होता था कि ChatGPT अच्छे से रेस्पॉन्ड करते। ये एक और मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि मैं बोल रहा हूँ कि मैं ट्रिप पे जाना चाहता हूँ मेरे फ्रेंड लोगों के साथ, और जो लोकेशन होगा थोड़ा ट्रॉपिकल, जो बीचेस काइंड ऑफ जो होता है, तो मतलब ये नियर बाय बीच होना चाहिए और मुझे डायरेक्ट फ्लाइट चाहिए बैंगलोर से, ओके, और बजट इतना है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या ऑप्शन देते हैं। तो आप ये देख सकते हो ट्रॉपिकल बीचेस के लिए गोवा बहुत फेमस है, तो गोवा का दे दिया है। उसके बाद कलंगुट, अंजुना, मतलब बहुत सारे ऑप्शन दे दिया। डायरेक्ट फ्लाइट जो बोल रहे हैं, डायरेक्ट फ्लाइट के लिए कहाँ से क्या करना है, ओके, तो ये सारे चीज मतलब जैसे गोवा के बारे में पूरा दे दिया है और उसके बाद गोवा बता दिया, उसके बाद ट्रॉपिकल बीचेज है, डायरेक्ट फ्लाइट है, नाइट लाइफ कर सकते हैं, बजट फ्रेंडली है, ये सारा इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं और खाने पीने का सामान के बारे में भी कुछ बता रहे। तो आप ये देख सकते हो, जब मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन उसको बोलते हैं prompt priming, जो को एक कॉन्टेक्स्ट सेट कर दिया ChatGPT को, तो ये एक अच्छा बेहतरीन रिस्पॉन्स दे रहा है। तो ये रिस्पॉन्स देखोगे और ये रिस्पॉन्स देखो, इसमें बहुत ही फर्क है। क्या हो गया, कस्टमाइज हो गया, हमारे नीड के अकॉर्डिंग ये रिस्पॉन्स कर सकते हैं। ऐसे ही हम अपना बहुत सारा काम आसान कर सकते हैं ये prompt priming टेक्निक यूज करके। ओके, तो चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं। तो एक नए चैट विंडो ओपन कर लेते हैं। इसमें हम रेज्यूमे प्रिपेयर करना सीखेंगे without priming and with priming. तो पहले विथ विदाउट priming करते हैं। तो बोलते हैं कि कैन यू, तो हम बोल देते हैं ChatGPT एक रेज्यूमे प्रिपेयर करने के लिए। तो आप ये देखोगे तो ChatGPT क्या किया है, यहाँ पे एक फॉर्मेट दे दिया है कि आपका अपना फुल नेम, कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, उसके बाद ऑब्जेक्टिव, उसके बाद ब्रीफ समरी, एजुकेशन लिस्ट, ये सारे चीज़ हमें देना, सर्टिफिकेशन क्या किया, वॉलंटियरिंग क्या किया है, तो ये सारे चीज़ें। लेकिन आप कुछ priming करते हैं, मतलब कुछ कॉन्टेक्स्ट बता देते कि हाँ, तब उसके बाद देखते हैं कि ChatGPT कैसा रिस्पॉन्स देते हैं। तो पहले बोल देते हैं कि इसमें अगर आप देखोगे तो ChatGPT कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देते हैं, तो हम कंटेक्स्ट बता कि मैं एक सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल हूँ और मुझे सेवन प्लस ईयर्स का एक्सपीरियंस है और मैं सी प्लस प्लस और पाइथन पे काम करता हूँ और मैं एजाइल एजाइल मेथोलॉजी यूज यूज करता हूँ। मैं एक बहुत ही अच्छा टीम प्लेयर। तो इसमें technical knowledge, software, soft skills और एक्सपीरियंस सारे चीज़ मैंने डाला और मैं अपना प्रोफेशनल एजुकेशनल बैकग्राउंड भी थोड़ा दे दिया। तो देखिए ChatGPT को हम कंटेक्स्ट सेट कर दिया, इसमें देखिए कितना अच्छा से ये हमें एक रेज्यूमे बना के देता है। तो आप जैसे देख सकते हो कि जैसे ChatGPT बता दिया है, कुछ ऑब्जेक्टिव दे दिया, उसके बाद मेरे एजुकेशन के बारे में बोला कि बैचलर डिग्री किया है, है ना। उसके बाद वर्क एक्सपीरियंस के बारे में बताया, कंपनी का नाम मुझे ऐड करना है, फिर क्या है, एजाइल के बारे में मैंने डाला था, एजाइल के बारे में ऐड कर दिया, फिर मैंने क्या किया था, है ना। उसके बाद मेरा प्रोग्रामिंग स्किल्स ऐड कर दिया, फिर कुछ सर्टिफिकेशन, प्रोफेशनल डेवलपमेंट वर्क वॉलंटियर, ये सारे चीज़। तो ऐसे करके अगर आप ChatGPT को और भी इंफॉर्मेशन दोगे, जैसे आपका बता दोगे कि मैं मैं एजुकेशन में क्या क्या है, मैंने मा, मास्टर किया है, उसके बाद सी प्लस प्लस पे पढ़ाई किया है, उसके बाद फिर कुछ सर्टिफिकेशन किए है कि मतलब क्लाउड कंप्यूटिंग पे सर्टिफिकेशन किए है, तो वो सारा डिटेल्स अगर दोगे तो ये सारा चीज़ फिल करके दे देगा बेहतरीन। तो जितना सारा इन्फॉर्मेशन दोगे ना वो आपको वो करते जाएगा। जैसे मैं बोल दूंगा कि ये सेम क्वेश्चन क्या करता हूँ मैं, इसको ये ले लेता हूँ, और इसमें ऐड कर देता हूँ कि मैं किया हूँ सर्टिफिकेशन ऑन AWS। तो अगर आप इनका रिस्पॉन्स देखोगे तो क्या करेगा, वो सर्टिफिकेशन जो फील्ड था ये वो कर दिया। तो ऐसे ही करके ना आपको बेहतरीन रेज्यूमे बनाना है तो ChatGPT के मदद से बस कुछ इनपुट देना है आपको, ग्रामेटिकली कुछ राइट रॉन्ग नहीं होता, डायरेक्टली उनको इनपुट दो और ये आपको एक अच्छा रेज्यूम जो रेज्यूमे हम इस केस में चाहते थे वो बनाना चाहते वो बने। तो ज़्यादातर क्या करता है, अगर हम स्टूडेंट है, टीचर है या कोई जॉब एप्लीकेंट, क्या करते हैं हम किसी और से रेज्यूमे मांगते हैं, एक अच्छा रेज्यूमे रेफरेंस खोजते हैं नेट में से। लेकिन ChatGPT की मदद से ना आप एक अच्छा रेज्यूमे खुद से कुछ ही मिनट में बना सकते हो अगर आप अच्छे से उसको इनपुट दे सके तो। तो इसी को कहते हैं Prompt Priming, जिसमें हम कुछ इन्फॉर्मेशन पहले से बता देते हैं ChatGPT को ताकि वो हमारे अकॉर्डिंग बिहेव करे, रिस्पॉन्स करे। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए।